मानक बुक अभ्यास number seven, we ready start. आदरणीय महोदय, प्रदेशों के खाद्य मंत्रियों के दो दिन के सम्मेलन के बाद केंद्रीय खाद्य मंत्री ने बताया है कि अगले अप्रैल में गेहूं और धान का थोक व्यापार सरकार अपने हाथ में ले लेगी विराम। सब प्रदेशों के मंत्री इस पर सहमत हो गए हैं विराम। अन्न का जो संकट आज देश के सामने है, समूचे अर्थतंत्र के सरकारीकरण की बात सोचने वालों का उससे हौसला बढ़ा है। हालांकि पिछले वर्षों के भयंकर अकाल के समय भी सरकार ने ऐसा करने की बात नहीं सोची, लेकिन अब आयात, निर्यात, चीनी, कपड़ा, लोहा, अनाज आदि सब के व्यापार पर सरकार कब्जा करना चाहती है, क्योंकि इस सरकारीकरण को ही समाजवाद का पर्याय समझा जाता है विराम। वित्त मंत्रालय पहले पचास लाख टन से अधिक के भंडार बनाने के पक्ष में है सॉरी पक्ष में नहीं था, लेकिन वह इतनी जल्दी दो करोड़ टन अनाज की खरीद फरोख्त में बीस अरब रुपया फंसाने को कैसे तैयार हो गया और इसके पीछे क्या आर्थिक तर्क हैं, यह बात आसानी से समझ में आने वाली नहीं विराम। अभी तक सिर्फ छह प्रदेश ही इस क्षेत्र में कदम बढ़ाने को तैयार थे, लेकिन अब सब प्रदेशों ने किस आधार पर इस फैसले का स्वागत किया, इसके कारण भी स्पष्ट नहीं विराम पैरा। सरकारीकरण या राष्ट्रीयकरण का सर्वत्र विरोध नहीं किया जा सकता, लेकिन कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जिनकी देखभाल का दायित्व जनता पर ही छोड़ा जाना चाहिए विराम। अनाज का क्षेत्र ऐसा ही है विराम। जमाखोरी और मुनाफाखोरी रोकने के लिए सरकार कठोर निरीक्षक की भूमिका यदि निभाए और अभाव की पूर्ति का ही जिम्मा संभाले तो समस्या का द्विपक्षीय हल भी निकाला जा सकता है और सरकार बहुत सी परेशानियों तथा आलोचनाओं से भी बच सकती है विराम।
लेकिन अब जो कदम उठाया जा रहा है उसका परिणाम इससे भिन्न न होगा कि जनता की पहल खत्म होती जाएगी विराम। एक के बाद दूसरे क्षेत्र के सरकारीकरण की आवश्यकता महसूस होगी और सरकार तथा जनता की दूरी दिन प्रतिदिन बढ़ती जाएगी विराम। ओवरऑल।